Hello friends, आज जो mathri हम बनाने जा रहे हैं वो बहुत ही टेस्टी, यम्मी, गुब्बारे के जैसे फूली फूली और साथ में हेल्दी भी है, क्योंकि हम इसे बनाने जा रहे हैं gehun ke aate से। ये mathri दिखने में जितनी अच्छी लगती है ना, खाने में टेस्टी तो है ही, साथ में ये हेल्दी भी है। आप बहुत दिन तक इसे स्टोर करके रख सकते हो। तो चलिए देर किस बात की, हम इसे बनाते हैं। तो मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हो Ghar ka khana, और घर के खाने में मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें डाल दिया है दो कप गेहूं का आटा, एक कप मैदा और तीन से चार चम्मच मैंने सूजी डाल दी है। अब डाल देते हैं इसमें कुछ मसाले। तो सबसे पहले डाल देते हैं एक चम्मच अजवाइन हाथों से रगड़ते हुए। इसके बाद में डाल देते हैं भुना जीरा पाउडर। ये दरदरा कुटा हुआ भुना जीरा पाउडर है और एकदम फ्रेश है। सारी चीज़ें एकदम फ्रेश ले ताकि इसमें इसकी खुशबू उतर आए। इसके बाद में कलौंजी ली है, यानी कि प्याज के बीज एक चम्मच। इसके बाद में एक चम्मच मैंने ली है कसूरी मेथी और इसे हाथों से रगड़ते हुए इसमें डाल देना है। आप डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारे मसाले आटे के साथ में अच्छे से मिक्स हो जाए। तब तक आप एक काम करिएगा, अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दें। अब हम इसमें डाल देते हैं मोयन यानी कि तेल। तो तेल यहाँ पे तीन से चार चम्मच मैंने यूज़ किया है। एकदम गर्मा गर्म मोयन इसमें मैंने डाल दिया है। तेल अभी और भी कम पड़ेगा तो हम डाल सकते हैं, यहाँ पे कोई प्रमाण नहीं है तेल डालने का। मैं आगे आपको दिखा दूं कि कैसे यहाँ पे तेल कितना डालना है, आपको पता चल जाएगा। अब सबसे पहले मैंने स्पैचुला की मदद से इसलिए मिक्स, मिक्स किया है ताकि हमारे हाथ जले नहीं, तेल बहुत ही गर्म था। अब हाथों की मदद से अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है ताकि तेल पूरे आटे के ऊपर अच्छे से लग जाए। तो मुट्ठी बना के मैंने देख ली है, लेकिन मुट्ठी नहीं बन पा रही है, इसलिए मैंने और थोड़ा तेल इसमें डाल दिया है। फिर से मैंने गरम ऑयल ही यहाँ पे यूज़ किया है, इसलिए स्पैचुला की मदद से ही इसे मिक्स करें, नहीं तो आपके हाथ जल सकते हैं। अब हाथों की मदद से अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं ताकि हमें पता चले कि मोयन अगर एकदम परफेक्ट है तो हमें अभी ऑयल ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देख सकते हो इसकी मुट्ठी बन रही है, इसका मतलब मोयन बहुत ही अच्छे से लग चुका है। अब हमें इसमें डाल देना है रूम टेम्परेचर वाला सिंपल सादा पानी। थोड़ा-थोड़ा करके डाल दे और इसका डो बना ले।
तब तक आप एक काम करिएगा, कमेंट बॉक्स में मुझे लिख दीजिएगा कि ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे वीडियोस आप लोग कहाँ कहाँ से देखते हो। तो यहाँ पे आटा मैंने लगा लिया है। अब इस आटे को हमें ढककर रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए। तो यहाँ पे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। आटा बहुत ही अच्छे से भीग चुका है। तो अब थोड़ा सा इसे हम फिर से गूँथ लेते हैं ताकि ये और भी स्मूथ बन जाए। तो चलिए अब हम बनाते हैं इसकी mathri. तो mathri बनाने के लिए मैंने छोटी सी लोई ली है इस तरह की। अब हमें इसे हाथों की मदद से इस तरह से दबाना है और चपटा आकार देना है। आप अपने हिसाब से कौन से भी शेप में इसे कट करके भी बना सकते हो या अपने मन चाहे शेप में इसे बना सकते हो, लेकिन मैंने इस तरह से राउंड शेप में इसे हाथों की मदद से दबाते हुए बनाया है। ये mathri एकदम खस्ती बनती है, बहुत ही फूली फूली बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। यहाँ पे मैंने एक चीज़ की है कि यहाँ पे फोक की मदद से इसे होल नहीं बनाए हैं क्या, ताकि ये अच्छे से फूल के रेडी हो जाए। अगर यहाँ पे फोक की मदद से हम इसे होल बनाते हैं तो बहुत ही अच्छे से ये mathri बनती है, लेकिन अगर आपने फोक की मदद से इसे होल नहीं बनाया तो ये कचौड़ी जैसे बनती है। बस सिंपल इतनी ही बात है। इसलिए मैंने यहाँ पे होल नहीं लगाया है क्योंकि मेरे बच्चों को ना जब भी समोसा और कचौड़ी घर में बनाई जाती है तो अंदर का स्टफिंग बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन ऊपर का जो कवर होता है उनको वो खाना बहुत अच्छा लगता है। इसलिए मैंने सेम वैसे ही फुली फुली यहाँ पे ये mathri बनाई है। यहाँ पे हमें एकदम कम गैस पे पेशेंस से काम लेना है, एकदम कम गैस पे इसे फ्राई करना है। बहुत ही खस्ती बननी चाहिए, इसलिए यहाँ पे यहाँ थोड़ा सा पेशेंस से काम ले। आप देख सकते हो इसका कलर बहुत अच्छे से चेंज हो चुका है और एकदम फुली फुली कचौड़ी कचौड़ी जैसे हमारी ये mathri बनके रेडी है। बहुत ही टेस्टी लगती है, करारी है, अंदर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। तो ये mathri आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे ये मेरे बच्चे तो इस टाइप की mathri को बहुत एंजॉय करते हैं, अचार के साथ में तो और भी अच्छी लगती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ में हम डाल देते हैं अब दूसरा बैच और इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे सारी mathri मैंने फ्राई कर ली है। आप देख सकते हो कितनी खस्ती ये mathri हमारे बनके रेडी है। इसी टाइप की आप मिनी कचौड़ी भी बना के रख सकते हो, बहुत दिन तक चल जाती है। तो आप देख सकते हो ये कचौड़ी जैसे एक mathri कितनी अच्छी लग रही है, तो सोच सकते हो खाने में ये कितनी अच्छी होगी। बहुत ही फूली फूली और बहुत ही ज़्यादा खस्ती बनी है। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसे आप बहुत दिन तक स्टोर करके रख सकते हो। अभी तो समर सीज़न चालू है, बच्चों की छुट्टियां भी लग चुकी है, तो बच्चों को खाने के लिए ये mathri बहुत अच्छी लगती है। तो बनाइए और बच्चों को भी खिलाइए और आप भी ज़रूर खाइए। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार और चटपटी रेसिपीज़ के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।